दिग्विजे सिंग मध्यप्रदेश के मुख्मंत्री थे। उन्होंने पूरे जंगल में रहने वाले जंगलवाश्यों को और गाउं के लोगों को उनके गाउं की सीमाओं में बरसने वाले पानी को सहिजने का बहुत अद्भुद काम किया था। उन्होंने उस काल में वहां के लोगों को संगठित करके गाउं का पानी गाउं में, गली का पानी गली में, खेत का पानी खेत में, सब मुद्दों पर पूरा गाउं का पानी का ऑडिटिंग, बजेटिंग करके गाउं के पानी से गाउं को पानिदार बनाने का एक अद्भु काम उस काल में उनके जब वो मुखपंत्री थे शुरू हुआ था और उस काम में कॉंटेक्टर नहीं था वो कॉंटेक्टर फ्री काम था तो उस काम से कॉंटेक्टर को फाइदा पहुंचाने का काम नहीं था वो गरीब लोगों का गरीब लोगों को फाइदा हो इसलिए सारे का सारा काम गाउं सभा करती थी लोग करते थी तो वो जो काम था वो काम गरीबों को ससक्त करने का गाउं के लोगों को सक्ति साली बनाने का काम था इसलिए भारत को यह पानिदार बनना है तो फिर उसी तरह का सामुदाई के विकेंद्रित जल परबंदन का की जरूरत है लेक तो मैं समझता हूं कि कमनेटी ड्रिवन डी सेंटलाइजड वाटर मेनेजमेंट सस्टेनेबल है और वो मध्य प्रदेश में एक तरह से एक आइडियल काम दिग विजय सी ने अपने मुखमंद्री काल में सुरू किया था उस काम को कि आज भी बहुत जरूरत है कि आज भी बहुत जरूरत है